नमश्कार दोस्तों सब्सक्राइब कीजे नॉलेज गेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए इस चैनल की सारी लेटेस वीडियो तुरन देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दोस्त संचित और स्वागत करता हूँ एक नई वीडियो सरीज में जहां हम डिसकेशन करने वाले हैं डेटा बेस मेनेजमेंट सिस्टम पर दोस्तों ये इस वीडियो में सब्जेक के इंटरनल टॉपिक्स की बात नहीं करूँगा पहले पढ़ना है पढ़ने का तरीका कैसे चेंज होना चाहिए वेगर आप समझेगा एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ही कि आप पूरा सब्जेक पढ़ने लगते हैं लेकिन हमें यह नहीं पता कि किस टॉपिक को कैसे पढ़ना है या किस टॉपिक का किस एक्जाम में कितना तो चली दोस्तों अभी देखते हैं डेटाबेस को टॉपिक बाइ टॉपिक तो पहला टॉपिक आप देखेंगे दोस्तों वो है यहां पर ER डाइग्राम जी हां इसको आप ऐसे समझ सकते हैं देखें कि डेटाबेस भी एक तरह का सौफवेर है तो जैसे हम किसी भी स्टेट्मेंट्स कि यह हमारी प्रॉब्लम इसके लिए मैं को सौफवर बनवाना है तो दिल्गे सबसे पहले हम करते हैं रिक्वार्मेंट अनलेस जहां पर उसकी सारे रिक्वार्मेंट हम जान लेता है और फिर उसको लिखने अक डॉक्यमेंट के अंदर इसको बोलते हैं तो database के अंदर देखे समझेगा software designing में बहुत सारे tools होते हैं लेकिन यहाँ पर हम especially पढ़ते हैं ER diagram को इसका reason यह है इसको पढ़ना समझना आसान है database की terminology है entities relation उसके साथ ही बहुत अच्छा काम करता है और इसको relational model या table वाले format में convert करना बहुत आसान होता है तो सबसे पहला topic जो DBMS में पढ़ना चाहिए दोस्तों वो है ER diagram तो बहुत ही आसान और मज़ेदा topic है तो मैं exam by exam बताता हूँ अगर आप university exams की त्यारी कर रहे हैं तो ER diagram के अंदर basic structures क्या हैं entities हैं, relationships हैं, attributes हैं उन सब का basic basic knowledge और maybe a question designing का भी आ सकता है तो एक set of problem statements होगी कि मान लिजए एक company है, उसमें employees हैं, projects हैं, departments हैं उससे साब आपको basic designing करना होगा बट अगर आप competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो ER diagram से designing तो of course नहीं पूछ सकता objective paper में तो बस type of attributes, relationships उन सब के बारे में basic basic understanding होना बहुत जरूरी है तो मैं सब बोल सकता हूँ, सिर्फ ER diagram से in gate and net you can expect a one question maybe a one mark और in university exam you can have a five mark basic question जब आप ER diagram को अच्छे से समझ लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पहला important topic आता है वो है conversion of ER diagram into relational model यह एक बहुत important topic है gate and net की अगर बात करूँ because यहाँ पर exam में ऐसा कई बार questions पूछे जाते हैं कि हमारे पास एक ER diagram और इसको convert करना है relational model में आप बताएं minimum या maximum कितने tables लगेंगे तो यह दोस्तों एक बहुत important topic है और मेरे कहल से इससे आप एक question university exam में भी expect कर सकते हैं तो यहाँ पर भी you can have a one to two mark question तो total ER diagram या conversion का आप gate या net में one या two marks question का weightage मान सकते हैं और दोस्तों यह बहुत ही आसान topic है इससे घबराना नहीं है लेकिन बहुत जादा नहीं पढ़ना बहुत extended नहीं पढ़ना इस specific गिंती के मैं topics के अंदर नहीं जा रहा हूँ लेकिन 3-4 तरे के attribute 2-3 तरे की relationship strong entity, weak entity अगर यह basic basic कहानी आपको पता है तो बड़े मज़े से आप यहां से पूरे में से पूरे number ले आगे ऐसा कोई number दोस्तों नहीं कटेगा और of course इस series में जब आप one by one सारी videos follow करेंगे तो इसमें आपकी बहुत अच्छी understanding बनने वाली है अगला topic यहां पर दोस्तों आता है वो है basics of relational model और functional dependency तो relational model की बात करूँ तो basics थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए जैसे conceptual level क्या है logical level क्या है, physical level क्या है as a database, फिर table को हम divide करते हैं columns में और rows में तो क्या order change करने से फ़र्द पढ़ सकता है क्या दो column का same name हो सकता है क्या नहीं, row, tuple entity किसको कहते हैं यह सब basic fundamental थोड़ा सा आपको आना चाहिए और अगला बहुत important यह है functional dependency मुझे ऐसा लगता है कि जिन भी लोगों को normalization बहुत tough लगता है इसका reason यह है कि आपकी अभी बहुत अच्छी knowledge नहीं है दोस्तो functional dependency पे अगर functional dependency और keys पे आपकी अच्छी knowledge हो तो मुझे नहीं लगता कि normalization के किसी भी question में एक मिनट से जाद आपको लगना चाहिए तो दो set of functional dependencies अगर आपके पास है तो canonical cover या minimal cover क्या होता है दो functional dependency को एक दोसे के साथ compare कैसे करते है एक set of dependencies हमारे पास होंगे आपसे पूछेगा कि यह जो एक नहीं dependency है valid है के invalid है तो इस तरह के बहुत सारे questions gate और net में independently और university exam के इसाब से भी दोस्तों बहुत important topic है तो functional dependencies मैं ऐसा मानता हूं gate या net में one to two mark question आप यहां से बहुत आराम से expect कर सकते है किसी भी साल का paper उठाके देखिएगा और दोस्तों एक independent question one year two marks का आप सोच सकते है keys पे लोगों कैसा लगता है कि normalization मतलब normal form यह पढ़के जाना है आप किसी भी साल का paper उठाके देखिएगा तो मारे जिए independent question पूचा है how many different candidate keys are possible एक बड़ा popular question है और लिए मैं रिखाल से हर 10 साल में 5 या 6 बार यह question repeat होता है तो अब या functional dependencies पे basic question तो अगर आपके यह concepts clear है जो की होने भी चाहिए इन पे independent questions भी पूछता है और इनी topics को use करके आप बार में normalization की बात करते हो तो बड़ा important है और अगला topic of course हमारा जाता है normalization तो आप समझे रहे हैं ये database and software designing भी हम कर रहे हैं हमने पहले design समझा फिर design को relational model में convert किया normalization हम कर रहे हैं so that उसमें redundancy ना रहे टेबल जो हैं वे एक optimal form में आ जाए हैं और एक question 1 या 2 marks का वो आप यहां पर भी expect कर सकते हैं अब एक बात समझेगा थी कि exam के इसाब से question कैसे change होता है अगर gate ये net objective exam की आप बात कर रहे हैं तो यहां पर एक table आपके पास given होगर आपको सिर्फ बताना होगा ये कौन सी normal form में है बट university exam में अगर ये 10 marks का question पूछता है तो question होगा बताएं table कौन सी normal form में है अगर नहीं तो इसको BCNF या 3NF जहां तक बीचे इसको decompose भी करना है तो थोड़ा सा in-depth आपको knowledge होना चाहिए हम सभी कुछ cover करके चलेंगे लेकिन of course मैं हमेशा बोलता हूँ दोस्तो किसी भी exam की वेबर की आप तयारी करते हैं तो previous questions पे एक बार ध्यान दे जिससे आपको समझ आए कि actually important है क्या जब normalization आप कर ले तो एक तरीके से database को optimal form में ले आए हैं अब अगला काम जो यहां पर है जैसा मैं आपको बता रहा था कि functional dependencies एक तरीके से वो tools हैं जिनको use करके हम normalization करते हैं बट वो normalization हम दोस्तो BC enough तेक ही कर बाते हैं उसका आगे BC enough काम नहीं करता और यहां पर दो important property हैं से मुझे लगता है 90% students यहां तक काम करते हैं but lossless या lossy decomposition decomposition data की terms में यह decomposition dependency preserving है के नहीं यह अच्छा question है जादा frequent नहीं है मार लेज़े हर 5 साल में एक या दो बाज़स से question आता है लेकिन जब भी आता है direct आता है और बहुत आसान है तो इस पर भी आपका knowledge होना चाहिए functional dependencies से ही use होते है बट थोड़े से different topic है very important अगली बात करता हूं indexing और physical structure की एक तरीके से मान सेखते की जब database हमने design कर लिया है अब दोस्तों उसको efficient बनाना है time की terms में तो indexing और physical structure आपको file को जल्दी से access करने का तरीका दिलाता है और B और B प्लस री समझते की उनको implement कैसे करते है तो one या two mark बहुत है simple question है पहले आपको basic index आने चाहिए जैसे primary index क्या है secondary index क्या है cluster index क्या है बहुत important बहुत है simple logic और दूसरा physical structures B trees, B plus tree उनको कैसे implement करते हैं university exam, gate exam दोनों के लिए बहुत important यह सिर्फ एक specific pattern नहीं आपको पढ़ना है जब एक तरीके से आपकी designing दोस्तों जोगी complete अब उसको use करना है यहाँ पर आता है query languages SQL relational algebra या फिर relational calculus दिखेगा ये दो topic बहुत important है hardly आपको कभी कभी कोई question दीखेगा relational calculus से बढ़ आप मान सकते हैं इन दोनों भी मुझे ज़्यादा लगता है कि ज़्यादा important algebra है algebra से ज़्यादा questions पूछे जाता है बट more or less आप मान के चलिए आई एक question 1 to 2 mark पूछना ही पूछना है algebra से भी और calculus से भी है ना university exam में of course आप से कोई query लिखवा कर भी देख सकता है लेकिन gate or net की बात करें हमारा programming logic इतना strong नहीं है हमें इस पार अच्छे समझनी आना तो हमेंशा ही बोलता हूं भाई query लिखनी नहीं है लिखी वी query पढ़नी है और उसमें भी option आपके पास है तो इतना मुश्किल है क्या नहीं अगला आखरी दो टॉपिक जिसको बोलते है तो समझेगा यह more or less जो सारे के सारे टॉपिक से एक तरी के सिस्टम डिजाइनिंग के है यह दोस्तो है कि सिस्टम को operational कैसे रखना है तो day-to-day operations जो databases में होते हैं उसकों बोलते हैं transactions transactions में कुछ basic topic हैं जैसे transaction states क्या होती है वो समझना आपको basic transaction की definition क्या है schedules क्या है और सबसे important topic वो है दोस्तो conflict serializability मैं challenge कर सकता हूँ पिसलिए 25 विर्स में count करिएगा कम से कम 20 questions आपको मिलेगे conflict serializability से अगर आप exam से ठीक 10 मिट पहले मेरे पास सामर पूचे की sir एक 5 मिनट है यह 10 मिनट है एक question करा तो जल्दी से एक्जाम लिखना है तो मैं आपको पहला topic दोस्तों जो पढ़ाऊंगा माले जो operating system से CPU scheduling और databases से conflicts reliability check करना तो बहुत ही आसान न्यूमेरी के लिए हर बार पूछता है कुछ basic properties schedule recoverable है के नहीं, cascade less है के नहीं इस तरह का basic discussion और concurrency control में हाड लिएक है दो protocol आपको पढ़ने है जैसे time stamping हो गया या फिर two ways locking हो गया तो जोस्तों यह एक तरह का पूरा मान सकते हैं कि एक view है database management system का देखिए बात हमेशा समझेए पूरा subject आपको पढ़ना है video series में इसके अंदर आपको specific discussions मिलेंगे practice questions मिलेंगे theoretical discussions मिलेंगे बट मैं हमेशा बोलता हूँ मान लिजाए आप gate और net की तयारी अगर कर रहे है तो अपने हर exam का लेक पैटर्न है हर exam का difficulty level अलग है तो कम से कम previous five or ten years paper आप उठाएं अपने हाथ से एक एक question को mark करें और देखें किस topic से कितना question पूछ और क्या पूछ रहा एक्चुली प्रिक आप समझे प्रॉब्लम क्या है यह experience धीरे धीरे आपको समझाते है यह exam लिख लेता है तब यह बात realize होती है यह इस topic पे इतनी मेहनत कर लिए इतना important नहीं था इस topic पे महनत नहीं किये जादा important है तो भाई यह काम पहले करना है पहले analyze करो किस topic से क्या question पूछ रहा है किस pattern पे मैं कहना अगर आप इतना काम करोगे न last five years कर लो last ten years कर लो आप मुझे आके बताओगे सर यह topic important है यह topic important नहीं और इस topic से इस तरह के questions पूछ रहा है hard work के साथ सा smart work भी करना है smart work करोगे तो मुझे लगता है कि knowledge gain होने के साथ सा score भी करना है problem क्या है बहुत सारी books आपने पढ़ी बहुत सारा समय लागा knowledge तो gain की लेकिन knowledge तो gain की लेकिन नहीं देखना मैं मेंशा सब बोलता हूँ important topic थोड़ा छूट जाए लेकिन किसी topic को extra नहीं पढ़ना because total time तो constant है आपने पास तो अगर हम किसी भी topic को extra पढ़ रहे है दोस्तों समझेगा किसी दूसरे topic का important time आप छीन रहे हो किसी दूसरे